आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं एक सत्य घटना जो कि झांसी से है। वहाँ पे एक बूढ़ी मैया रहती हैं जिनके की लड्डू गोपाल है और बूढ़ी मैया और लड्डू गोपाल का इतना अटूट प्रेम है कि ये समझिए कि एक दूसरे के बिना दोनों रहना पसंद नहीं करते और रहते भी नहीं। लेकिन अचानक ऐसा क्या होता है कि लड्डू गोपाल से वो इतनी दूर हो जाती हैं कि मतलब रो रो के लड्डू गोपाल उनको बुलाते हैं कि माँ आ जाओ। ऐसा क्या होता है और इतने दुखी लड्डू गोपाल क्यों होते हैं? तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हैं, कहानियाँ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको आगे भी लड्डू गोपाल की सत्य घटनाएँ सुनने को मिलती रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ये सत्य घटना क्या थी कि एक झांसी में एक मैया रहती थी जिनकी की दो बहुएँ थीं और वो मैया के पास एक लड्डू गोपाल थे जिसकी कि वो परम भक्त थी। लड्डू गोपाल से बहुत प्यार करती थी और उनको एक बच्चे के रूप में उनको मानती थी। मतलब उनके जैसे एक, जैसे हम एक छोटे बच्चे का ध्यान रखते हैं वैसे ही वो मैया उन लड्डू गोपाल का ध्यान रखती थी, बहुत प्यार करती थी। और वो जो मैया थी उनके जो बाबा थे वो नहीं थे, मतलब उनके हस्बैंड ख़त्म हो चुके थे। तब से उनका ध्यान और लड्डू गोपाल में आ, मतलब मन को अपने रमा ली थी, लगा ली थी और पूरे टाइम बस वो लड्डू गोपाल बस कृष्ण भगवान का जप करती और उन्हीं में लगी रहती। उनकी बहुएं क्या कर रही हैं क्या नहीं कर रही हैं उससे उनको कोई मतलब, बस उनकी भक्ति ही सब कुछ था। और एक बार क्या होता है कि इतना मानने वाली, दिन दोपहर शाम मतलब हर मौसम का ध्यान रखने वाली, और उनसे ऐसी इतनी बड़ी गलती कैसे हो जाती है। तो क्या होता है कि कुछ समय पहले, मतलब अभी जब से ठंड शुरू हो गई है ना, तो अभी की ही बात है, अभी दस पंद्रह दिन पहले की ही बात है कि क्या होता है कि उनके परिवार में, परिवार में मतलब उनके मायके में आ, किसी की शादी थी, तो उनको लेने के लिए आते हैं कोई, और वो टाइम था दोपहर का टाइम था और इनका जाना पहले से ही तय था कि नहीं जाना ही है। ये बुआ जी थी तो बुआ जी का जाना तो बहुत ज़रूरी होता है शादी में, तो इन्होंने बहुत टाइम से ये गई भी नहीं थी, तो ये था कि जाऊंगी और आ जाऊंगी, मतलब रुकना रुकने के उससे वो नहीं था क्योंकि पास में ही था। और अब बुज़ुर्ग हो गई हैं तो इनको कहीं आना जाना भी इतना भाता नहीं है और रुकना भी इनको ज़्यादा पसंद नहीं आता। मतलब उनके मन में ये भाव रहता है कि मेरा लड्डू गोपाल फिर परेशान होगा, उसका ध्यान कौन रखेगा, मेन बात ये होती है उनका। और ऐसा ये नहीं कि नहीं जाना नहीं है कि वो सिर्फ लड्डू गोपाल की वजह से वो कहीं जाती नहीं है। और अब उनका जो मन है ना वो दुनियादारी में लगता भी नहीं है, बस उनका जो चित्त है, जो उनका मन है, वो पूरे टाइम बस अब laddu gopal में ही लीन रहती हैं। लेकिन ऐसी उनसे गलती हो जाती है, ऐसी उनसे भूल हो जाती है कि वो जो laddu gopal हैं वो बड़े मतलब उदास रहते हैं, बड़े दुखी हो जाते हैं। ऐसा ये होता है कि उनके जो लेने आए थे उनको अम्मा को, वो जो लेने आए थे, जो भी भाई भतीजे जो भी आए हों लेने, तो वो कहते हैं कि बुआ चलो आपको चलना है, शादी है। और फिर बाद में वो पहले तो वो मना करती हैं कि बेटा देख अब मेरा आ, मतलब उम्र भी हो गई है और चलने की हिम्मत भी नहीं होती है। तो वो कहती हैं अरे बुआ ऐसे नहीं होता, शादी में तो चलना पड़ेगा, चाहे भले आप एक दिन के लिए चलो। ऐसे करके उनके जो भतीजे होते हैं मना लेते हैं। तो वो जाने के लिए भी कह देती हैं। और फिर बाद में और अधिकतर क्या होता था, वो जो अम्मा होती है ना, तो आंगन में ही धूप, जैसे अब ठंड का टाइम है तो धूप में ही अधिकतर वो बैठती थी और बैठती थी और अपने laddu gopal को वहीं पे बिठा ले रहती थी, वहीं लिटाई रहती थी। क्योंकि मैंने बताया ना कि पूरे टाइम वो laddu gopal के ही आगे पीछे आगे पीछे ऐसे होती रहती थी कि हर काम में वो laddu gopal को आ, मतलब करती रहती थी किसी न किसी उसमें। तो वो जहाँ बैठती वहीं अपने laddu gopal का सिंहासन रखवा लेती और वहीं उनको बिठा ले रहती, लेटती तो उनको भी लिटा लेती, ऐसे उनकी दिनचर्या चलती थी। अब अचानक वो जो उनके भतीजे लेने आ जाते हैं और उनको जाना ही पड़ता है क्योंकि शादी थी। अब ये घर में बहुओं से कह देती हैं, क्योंकि ये कहीं जब आती जाती थी ना, मतलब ऐसे एक, वैसे तो ये जाती नहीं थी लेकिन जाती थी एक आध दिन के लिए, तो ये अपने laddu gopal को इनको लगता था कि मैं कहीं और ले जाऊं, क्या पता इनकी सुविधा हो पाए नहीं हो पाए, तो ये कहीं ले जाती नहीं थी। जैसे सब भक्त जो होते हैं अधिकतर अपने laddu gopal को अपने साथ लेके चलते थे, चलते हैं, लेकिन इनको ये पसंद नहीं है। इनको लगता है कि मेरे laddu gopal मेरे ही घर में रहें, अपने ही घर में रहें, और है तो क्या पता कहीं ले जाऊं, कोई इतना ध्यान रखे ना रखे, खाने का पीने का, तो मेरे घर में सारी व्यवस्थाएं हैं, ये होती रहेंगी। फिर ये अम्मा जो हैं ये तैयार होने लगती हैं और अपनी बहुओं से कहती हैं कि बेटा अभी धूप है तो अभी इनको रहने दो यहीं पे, और जैसी शाम हो जाती है इनको अंदर कर लेना। तो बहुएं भी कह देती हैं कि हाँ माँ जी, और इनकी तैयारी में लग जाती हैं, मतलब अपनी सासू माँ की, क्योंकि शादी में जाना था तो वैसे जाना तो एक दिन के लिए था, लेकिन फिर भी तो इनकी तैयारी वैयारी होती है, कपड़े वपड़े रखती हैं, खाना वाना जो भी दोपहर का खाना वाना खाएं उनको खिलाएं। और ये जो अम्मा हैं इनको लड्डू गोपाल को प्रणाम करके कि कन्हैया मैं रात रुक के सुबह आ जाऊंगी, तुम आराम से शयन करना। और बहुओं से कह जाती हैं कि इनका भोग पानी की व्यवस्था अच्छे से कर देना। तो बहुएं भी बड़ी अच्छी थीं, ऐसे नहीं है कि दुष्ट स्वभाव की हों, ऐसा कुछ भी नहीं था, बहुत अच्छी। जिसकी सास इतनी अच्छी होंगी तो बहुएं तो अपने आप ही अच्छी हो जाएंगी ना, क्योंकि सास को ज़्यादा कोई मतलब तीन पाँच में नहीं रहती थी कि तू ये कर कि वो कर, कुछ भी नहीं। बहुएं जैसे वो कर दे और वो स्वीकार कर लेती थी। बस उनका मन सिर्फ कन्हैया जी की भक्ति में रहता था, ना कोई कुछ वो करना ना कुछ भी, मतलब कुछ वैसा ध्यान नहीं देती थी, इतना पीछे नहीं पड़ती थी। ध्यान क्या नहीं देती थी, ध्यान तो सारी सासें देती हैं, लेकिन पीछे जिसको कहते हैं ना पीछे पड़ जाना, वो चीज़ नहीं थी। समय समय से बात करना, ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा कि तूने ये नहीं किया कि तूने वो नहीं किया, ये सब चीज़ वो कुछ नहीं था। अच्छा था, मतलब उन बहुओं और सास के बीच में जो रिश्ता होता है वो बहुत अच्छा था, समझदारी वाला रिश्ता था। दो बहुएं थी तो जेठानी भी अच्छी थी, देवरानी भी अच्छी थी, सब मिल बांट के अपना अपना काम कर लेती थी, बोलती बताती थी, बस यही तो चाहिए घर परिवार को, और क्या चाहिए। तो इस बात से उनकी जो सास थी वो भी, मतलब ये जो अम्मा थी ये भी बड़ी खुश होती थी और हमेशा अपने लड्डू गोपाल का धन्यवाद देती रहती थी कि कन्हैया ऐसी ही कृपा मेरे परिवार के ऊपर बनाए रखना, जैसे कि अभी ये लोग बहुत अच्छे से मिलजुल के रह रही हैं, ऐसे ही जीवन भर। और एक बात और थी कि ये जो अम्मा थी ना, इनकी भी आज तक कभी किसी से लड़ाई नहीं हुई, बहुत अच्छे से इनके रिश्ता बड़ा अच्छा था, बड़ा मधुर था पूरे परिवार के साथ। तो जो पहले से इतने अच्छे से रहता हो वो बाद में क्या किसी से लड़ाई करेगा, वो करेगा ना, तो ये तो <coughs> वो वाली बात हो जाती है। तो बड़ा अच्छा इन लोगों का सबका रिश्ता था। अब क्या होता है कि अम्मा तो चली जाती हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी गलती हो जाती है इनकी बहुओं से। क्या होता है कि ये अम्मा तो दोपहर में बैठती थी आंगन में, तो ये अपने laddu gopal को मतलब धूप में ही बिठा ले रहती थी, लेकिन बहुओं को तो इतना टाइम भी नहीं मिलता था कि वो बैठें, वो अपने अंदर ही लगी रहती थी, अपने काम धाम में ही लगी रहती थी और इन्होंने ध्यान भी नहीं दिया, बिल्कुल भी इनके दिमाग से निकल गया, क्योंकि ये laddu gopal की पूरी सेवा और रात से यानी इन सब का पूरा ध्यान अम्मा ही रखती थी। तो वही वही बात होती है ना कि जब हम जो चीज़ करते रहते हैं उसका दिमाग भी दिमाग में रहता है कि हाँ ये काम करना है। अब वो लोग कभी करती ही नहीं थी तो उनको ध्यान भी नहीं गया, बल्कि सासू माँ ने, उनकी अम्मा ने बता के गई थी कि बेटा ये सब कुछ कर लेना, लेकिन हो गया, निकल गया दिमाग से और लग गई अपने बच्चों के काम में और घर के अपने काम में और खाना वाना बनाई अनाई सब कुछ। और है तो।
अपने अपने आ, मतलब अपने अपने रूम में चली गई, सोने के लिए चली गई। और यहाँ पे laddu gopal जहाँ बैठे थे वहीं बैठे रहे। इतनी कड़ाके की ठंड में कि मतलब अब तो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने लगी, इतनी ठंड में तो कोई भी हो रहना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और पता नहीं ऐसा क्या हुआ, ऐसी नज़र क्यों नहीं गई किसी की, क्योंकि वहाँ पे एक वो था तुलसी का जो होता है ना, तुलसी तुलसी का चबूतरा टाइप का, उसमें तुलसी लगी होती है, उसी के पास में ही laddu gopal की सिंहासन थी। तो किसी का ध्यान भी नहीं गया कि बहुओं ने पता नहीं आरती नहीं की, शाम की जोत नहीं जलाई। वैसे सब कुछ तो करती है, लेकिन भगवान जाने क्या हुआ उस दिन। अब ये सब laddu gopal की लीला ही समझो, जो कि अपनी माँ को बुलाना चाह रहे थे। तो अब क्या होता है कि ये सब सो जाती हैं, बहुएं सो जाती हैं। वहाँ पे अम्मा शादी में मतलब शादी हो जाती है रात की, और अम्मा भी शादी वादी करके वैसी बुजुर्ग थी तो वो भी सो जाती हैं। अब इनको सपने में इतनी बेचैनी, इतनी बेचैनी, ऐसे लगता है कि जैसे पता नहीं क्या हो रहा हो। सोने से पहले के ये हाल थे, उनको नींद ही नहीं आ रही थी। सपना तो खैर बाद में आता है, ये सोने से पहले ऐसे उनको लगता है पता नहीं आज मुझे, मतलब अपनी भाभियों से उन्होंने बोला भी, भतीजों से बोला भी कि आज मुझे पता नहीं अजीब सा लग रहा है। तो वो कह कहते हैं घर वाले कि अरे शादी में रही ना बुआ और है तो दीदी, मतलब जो भी उनके परिवार में रहे हो, तो वो कहते हैं इस वजह से भीड़ भाड़ बहुत है और इतनी देर तक आप बैठी, इस वजह से आपको लग रहा होगा, ऐसा कुछ नहीं है। बोले पता नहीं बेटा मुझे अजीब सा लग रहा है, अच्छा सा नहीं लग रहा है, ऐसे करके। तो सबने कहा कि आप अपनी दवाई ववाई खा लो अगर कुछ खाती हो तो। तो उन्होंने कहा कि मैंने सब कुछ खा ली है। अब उनको तो पता ही नहीं कि वहाँ पे मेरा जो laddu gopal है वो बेचारा इतना ठंड में ठुठुर रहा है। अब ये ऐसे ऐसे सब लोग सो जाते हैं। अब ये <clears throat> अम्मा भी जो होती हैं वो भी सो जाती हैं। अब इनको सोते सोते ऐसा लगता है कि जैसे एक छोटा सा बच्चा उनके पलंग के पास खड़ा हो और कह रहा है कि मैं इतनी ठंड में हूँ और मैं बाहर हूँ, मैया मुझे अंदर ले चलो, मैया मुझे अंदर ले चलो, ऐसे करके। और जैसे ही वो कहता है और इनकी जो अम्मा है, मतलब ये जो अम्मा है, इनकी नींद खुल जाती है। और ये नींद में ऐसे उठ के और परेशान सी हो जाती हैं कि ये मतलब ये बच्चा क्या है और मुझे ऐसे क्यों लग रहा है कि जैसे कोई बच्चा हो और वो परेशान है और नींद मतलब नींद से ऐसे बेचैन सी हो जाती हैं, उनको नींद भी नहीं आती है और वो सोचने लगती हैं कि वो बच्चा आखिर है तो है कौन। अब उनको एकदम से ध्यान आता है कि ऐसा तो नहीं कि मेरा लड्डू हो, मेरा laddu gopal हो और मैं तो बाहर उसी को छोड़ के आई हूँ, ऐसे तो कुछ, लेकिन मैंने तो बहुओं से कह के आई थी तो ऐसे तो कभी आज तक नहीं हुआ, वो अंदर कर ली होंगी। और बेचैन तो रहती ही हैं और लेट जाती हैं। अब उनको कहाँ नींद आने वाली थी। अब वो जैसे ही थोड़ी सी मतलब सुबेरा होता है, सब लोग उठ जाते हैं, तब किसी से कहती हैं कि बेटा बहुओं को थोड़ी फ़ोन लगा दो। अब वो बहुओं को फ़ोन लगा के बात करती हैं, पूछती हैं कि कि बेटा तुमने रात में laddu gopal को अच्छे से शयन करा दिया था ना, भोग वोग लगा दिया था। जैसे ही ये पूछती हैं उनकी सासू माँ, अब तो बहुओं की खैर नहीं, पूछो मत कि क्या हुआ। उन्होंने तो कुछ भी नहीं कहा, उन्होंने laddu gopal. तो जैसे ही उन बहुएं शांत रह गई, अब वो अम्मा समझ गई कि मेरा laddu gopal ही था जो कि इतनी ठंड में, तो उन्होंने कहा बेटा ये क्या कर दिया तुम लोगों ने, आज मेरा laddu gopal पूरी रात ठंड में ठुठुर गया। तो फिर वो बहुएं कहती हैं कि सॉरी अम्मा जी, हमें बिल्कुल भी ध्यान नहीं था, पता नहीं हमारे दिमाग से कैसे निकल गया और हमने laddu gopal को अंदर भी नहीं किया। आपके जाने के बाद जो हम अंदर गए हैं वो उसके बाद हम आंगन की तरफ आए ही नहीं, ऐसे कह के। और बड़ी वो बहुएं भी बड़ी दुखी हो जाती हैं और दूसरी बहू से बोलती हैं कि जा देख laddu gopal को, तो वो जाती हैं और जल्दी से laddu gopal को लेके आती हैं। यहाँ पे अम्मा इतनी दुखी इतनी दुखी हो जाती हैं और फिर बच्चों से कहती हैं कि बेटा मुझे घर छोड़ दो, और वो जो भतीजे होते हैं वो उनको घर लेके आते हैं और फिर वो अपने laddu gopal को सीने से लगा के खूब रोती हैं कि हे laddu gopal माफ़ कर दो, ये मेरी गलती कि मैंने आपको अंदर बिठा के नहीं गई थी। और है तो बहुएं भी आ जाती हैं और बहुएं भी अम्मा जी से बहुत माफ़ी मांगती है कि अम्मा हमें माफ़ कर दो, हमारा बिल्कुल दिमाग नहीं गया कि वहाँ पे laddu gopal बैठे हैं, आप बोल के भी गई थी लेकिन पता नहीं कैसे हम हमारे दिमाग से ये बात निकल गई। और laddu gopal से भी बहुत माफ़ी मांगती हैं। तो ऐसे laddu gopal थे उनके जो कि सपने में आके बताएं कि मुझे ठंड लग रही है। मतलब जब हम किसी भी भगवान की, देवी देवता की, हम अपने इष्ट की सेवा करने लगते हैं ना, तो उनके साथ भी हमारा भाव जुड़ जाता है, उनकी अनुभूति होने लगती है, उनके मतलब ऐसा एहसास होने लगता है कि अब इनको किस चीज़ की ज़रूरत है, अब ये क्या चाह रहे हैं, वो अपनी अनुभूति कराने लगते हैं। ये तब होता है जब हमारा और हमारे इष्ट का जो संबंध है वो बहुत मजबूत हो जाता है, उनके ऊपर इतना भरोसा हो जाता है, इतना विश्वास हो जाता है कि अपने आप ये सब होने लगता है। ये वही जान सकता है जो कि अनुभव किया है, जिसको कि अनुभूति हुई है कृपा की, तो ये सब उन्हीं भक्तों को महसूस हो सकता है। तो ऐसी होती है हमारे laddu gopal की कृपा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट सत्य घटना के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे राधे।